लगातार तीसरे दिन हंगामे की भेंट चढ़ी संसद की कार्यवाही। राहुल गांधी के माफी मांगने पर अड़ी है बीजेपी। दोनों सदनों की कार्यवाही कल तक के लिए स्थगित।
लंदन में राहुल गांधी के बयान पर बीजेपी का फिर हमला। स्मृति ईरानी ने बयान को बताया देश का अपमान, कहा माफी मांगे राहुल गांधी।
संसद से भागने की बजाय आकर संसद में माफी मांगे, क्योंकि अपमान उन्होंने देश की संसद, देश के संविधान और देश के वोटर का किया है।
कोर्ट से कोर्ट में पेश हुआ, जहां से राहत मिली। लालू, राबड़ी और मीसा भारती समेत सभी आरोपियों को मिली जमानत। उनतीस मार्च को मामले में अगली सुनवाई।
मोदी सरकार के नौ साल पूरे होने पर देश भर में कार्यक्रम। छह से ज्यादा कैबिनेट मंत्रियों की अध्यक्षता में बनी कमेटी, राज्यों के मंत्री भी हैं शामिल।
पाकिस्तान से कनेक्शन और आतंकी फंडिंग मामले में एन आई ए का एक्शन। जम्मू कश्मीर और पंजाब में ग्यारह ठिकानों पर छापेमारी।
जम्मू कश्मीर में आतंक के खिलाफ पुलिस की बड़ी कार्रवाई। लश्कर ए तैयबा से जुड़े आतंकी को बारामूला से किया गिरफ्तार। ए के सैंतालीस और कारतूस भी बरामद।
लाहौर हाईकोर्ट से पाकिस्तान के पूर्व पी एम इमरान खान को बड़ी राहत। अगले आदेश तक सभी कार्रवाई पर लगाई पाबंदी। इमरान समर्थकों का लाहौर, इस्लामाबाद और कराची में हिंसक प्रदर्शन।
यूक्रेन के बखमूत में यूक्रेनी सेना और वैगनर ग्रुप के बीच फिर जंग हुई तेज। दोनों तरफ से ताबड़तोड़ गोलीबारी। दक्षिण बखमूत के एक इलाके पर कब्जे का वैगनर ग्रुप का बड़ा दावा।
news eighteen india लगातार बना हुआ है देश का number one Hindi news channel. दर्शकों ने खबरों के लिए news eighteen india पर जताया भरोसा।
लोगों की
नंबर वन पसंद बनता है वो जो सिर्फ रफ्तार नहीं,
जिम्मेदारी
पर भी विश्वास रखता है।
देश का नंबर वन
न्यूज चैनल जो देश हित
बनता है वो
और जनहित सर्वोपरि समझता है।
दोनों को news eighteen india.
नमस्कार, मैं रीमा प्रसाद। इस वक्त हम आपको इस बुलेटिन के जरिए देश की तमाम बड़ी खबरें दिखाएंगे।
नमस्कार, आपके साथ मैं हूं सबीना तामंग देशमुख।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ कृतिका सिंह और शुरुआत बुलेटिन की बड़ी खबर के साथ करेंगे।
तो जंग के मैदान से इस वक्त की सबसे बड़ी, बहुत बड़ी खबर आप तक पहुंचाने जा रहे हैं। रूस की तरफ से अब ब्रिटेन को बहुत ही बड़ी धमकी दी गई।
रूस की आर्मी के